रवा केक हर किसी को बेहद पसंद होता है और घर के कुछ बेसिक Ingredients के साथ ये रवा केक बन कर के तैयार हो जाता है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, बहुत ज़्यादा यमी लगता है। आप चाहें तो इसे इवनिंग में चाय के साथ खा सकते हैं या फिर यूँ ही भी इसे आप खा सकते हैं। या फिर जब भी आपका मन करे आप इस केक को खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। Hello everyone, welcome back to my another video. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ रवा केक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो घर के कुछ बेसिक Ingredients के साथ बन के तैयार हो जाता है और खाने में ये सुपर टेस्टी लगता है। तो देरी किस बात की, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं रवा केक की इस अमेजिंग सी रेसिपी को बनाना, जो झटपट बन के तैयार हो जाता है। आज हम होममेड स्टाइल रवा केक बना करके तैयार करेंगे। किचन में मिलने वाले कुछ बेसिक Ingredients से ही आज हम रवा केक बना करके तैयार करेंगे। तो सबसे पहले इसके लिए हम ले लेते हैं दही। तो ये देखिए मैंने curd ले लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे sugar. आप चाहें तो यहाँ पे sugar पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो फिर आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि हमारी जो चीनी है वो दही के अंदर अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। तो बस तीन से चार मिनट लगेंगे और हमारी चीनी जो है वो दही के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो बस इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब दही और चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए तो उसमें हम ऐड कर देंगे रवा। मतलब हमें बारीक रवा लेना है, मोटा वाला रवा नहीं लेना है और उसे हमें इसमें ऐड कर देना है। तो चीनी और दही के मिक्सचर में हमें रवा को ऐड करना है। अब रवा और चीनी और दही के मिक्सचर को हमें अच्छे से फेंटना है, अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको यहाँ पे कंसिस्टेंसी ठीक लगे तो आप वहाँ पे पानी ऐड कर सकते हैं या फिर दूध भी ऐड कर सकते हैं। इसका एक अच्छा सा बैटर बना करके हमें तैयार कर लेना है। जब इनका अच्छा सा बैटर बन के तैयार हो जाए तो इस बैटर को हमें कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना, ताकि हमने जो रवा ऐड किया है वो अच्छे से फूल जाए। अगर रवा अच्छे से फूल जाएगा तो हम जो केक बनाएंगे वो केक ड्राई नहीं बनेगा। तो बस 25 से 30 मिनट के लिए इसे साइड में छोड़ दीजिए रेस्ट करने के लिए। 25 से 30 मिनट के बाद आप देखेंगे कि रवा फूल करके बिल्कुल डबल हो चुका है और हमारी जो बैटर की कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही ज़्यादा थिक हो चुकी है। तो इस स्टेज पे आप यहाँ पे चाहें तो पानी या फिर दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी और दूध का इस्तेमाल करके आप एक सही कंसिस्टेंसी बना करके तैयार कर लीजिए। केक वाली कंसिस्टेंसी हमें चाहिए तो पानी धीरे धीरे ऐड कीजिए और एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी बना करके तैयार कर लीजिए अपनी बैटर की। अब इसमें हम ऐड करेंगे फ़ैट। तो फ़ैट की जगह पे मैंने यहाँ पे ghee लिया है। मैंने तीन बड़े चम्मच के करीब ghee ऐड किया है क्योंकि हमें हेल्दी रवा केक बनाना है। आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड या फिर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऊपर से ऐड करेंगे लगभग सात से आठ ड्रॉप के करीब वनीला एक्सट्रैक्ट का। ऊपर से हम ऐड करेंगे आधे चम्मच के करीब बेकिंग सोडा और एक चम्मच के करीब मतलब वन टी स्पून के करीब हम बेकिंग पाउडर ऐड कर देंगे। अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से फेंट लेना है। तो ये देखिए, इस तरीके से इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, एक अच्छा सा बैटर बना करके तैयार कर लेना है। चलिए, जब तक हम इसे मिक्स कर रहे हैं, हम अपने अवन को प्री हीट के लिए रख देते हैं। तो 180 डिग्री पे अपने अवन को प्री हीट होने के लिए रख दीजिए, लगभग 10 मिनट के लिए। जब तक हमारा अवन प्री हीट हो रहा है, तब तक हम अपने केक टिन को रेडी कर लेते हैं। तो इस तरीके का एक केक टिन ले लीजिए, आप चाहें तो राउंड ले सकते हैं, स्क्वायर ले सकते हैं। मैंने स्क्वायर लिया है, आप किसी भी शेप का लीजिए। उसमें एक से दो ड्रॉप के करीब घी, तेल या बटर ऐड कर दीजिए, उसे अच्छे से ग्रीस कर लीजिए ताकि जब हम केक बाहर निकालें तो बहुत ही आसानी से बाहर निकल के आ जाए। अब इसमें अपने बैटर को ट्रांसफ़र कर दीजिए। बैटर को ट्रांसफ़र करने के बाद एक से दो बार अपने ट्रे को अच्छे से टैप कर लीजिए, जिसमें भी आप केक को बेक करने जा रहे हैं उसे एक से दो बार अच्छे से टैप कर लीजिए ताकि उसके अंदर जो एयर हो वो बाहर निकल जाए। तो बस इस तरीके से अच्छे से उसे टैप कर लीजिए। अब इसे हमें प्री हीटेड अवन के अंदर 160 डिग्री पे 30 से 35 मिनट के लिए बेक करना है। तो प्री हीटेड अवन के अंदर इसे हमें 35 मिनट के लिए बेक करना है। दोनों रॉड ऑन रखने हैं और बस 35 मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से बेक करना है। ध्यान रहे कि इस स्टेज पे हमारे अवन का टेम्परेचर जो है 160 डिग्री रहेगा। अगर आप 160 डिग्री से ज़्यादा रखेंगे तो आपकी केक बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगी और अगर उससे कम रखेंगे तो आपकी केक के अंदर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा रहेगा। तो 160 डिग्री पे आप इसे 30 से 35 मिनट के लिए बेक कर दीजिए बोथ रॉड ऑन करके। 30 से 35 मिनट हो चुके हैं और हमारा केक जो है वो बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुका है। अब इसे बाहर निकालेंगे और इसे ठंडा करेंगे और हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए हमारा केक जो है रवा केक बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे हम डीमोल्ड करते हैं। तो बस इस तरीके से किसी भी प्लेट में हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। इसे आप अपने मन चाहे शेप में कट कर सकते हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। तो इसे आप अपने मन चाहे शेप में कट करिए और इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे तो आप लगभग 10 से 15 दिन के लिए आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं और अगर आप इसे बाहर स्टोर करके रखेंगे तो ये तीन से चार दिन तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में। आप इसे इवनिंग में चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं या फिर आपको जब भी मन करे केक खाने का आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। बच्चे तो इसे यूँ ही चट कर जाते हैं। बच्चों का तो ये बेहद फेवरेट होता है। तो बस कुछ इसी तरीके से आप भी रवा केक बना के तैयार कीजिए। ये हेल्दी रवा केक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगते हैं खाने में।